अस्सलाम welcome back to in my channel optometry solution. So so, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं आज हम डिस्कस करने वाले हैं ड्राई आइज़ के बारे में। Dry eye dry eyes एक ऐसी प्रॉब्लम है जो हमें 90 परसेंट पेशेंट में देखने को मिलती है। तो आज हम इसके बारे में डीपली डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे जो उसकी लेटेस्ट जो ट्रीटमेंट है आजकल वो क्या है उसके बारे में हम जानेंगे। तो वीडियो को तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आपको ड्राई आई है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ड्राई आई होता क्या है, कैसे आपको पता चलेगा कि आपको ड्राई आइज़ है। तो ड्राई आइज़ के सिम्टम क्या होते हैं? अगर आपको आँखों में रूखापन महसूस हो रहा हो, आँखों में सूखापन हो रहा हो, हैवीनेस फील फील हो रहा हो, रेडनेस हो आँख में, इचिंग हो, तो ये सारे जो सिम्टम हैं वो ड्राई आइज़ के हैं। अब बात करते हैं ये जो ड्राई आइज़ है वो किस वजह से हो रहा है। ड्राई नाइन्टी परसेंट जो ड्राई आइज़ का जो हम ड्राई आइज़ जो देखने को मिलती है हमें उन उन पेशेंट में ज़्यादा देखने को मिलती है जो ज़्यादा मोबाइल यूज़ करते हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं या फिर कंप्यूटर यूज़ करते हैं, जिनका स्क्रीनिंग वर्क ज़्यादा रहता है, तो उन पेशेंट में हमें ज़्यादा ड्राई आइज़ की दिक्कत देखने को मिलती है। तो इसका पहला तो यही है सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट कि अगर आप स्क्रीन वर्क ज़्यादा कर रहे हैं तब भी आपको ड्राई आइज़ होगा। अगर आप काफ़ी अगर आप काफ़ी टाइम से कोई दवाई ले रहे हैं, लाइक अगर कोई ग्लूकोमा का पेशेंट है, ग्लूकोमा का पेशेंट को काफ़ी टाइम से दवाई चलती है तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है। आप कॉफ़ी या फिर कॉफ़ी ज़्यादा पीते हैं तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है, या आप पानी कम लेते हैं कम या फिर आप पानी कम पीते हैं तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है। आप स्मोकिंग करते हैं तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है, या फिर आपकी आँख में कोई और बीमारी हो लाइक कंजक्टिवाइटिस, स्क्लेराइटिस या फिर कोई और दिक्कत हो तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है। तो ये हैं हमारे ड्राई आइज़ के और भी बहुत सारे कारण हैं। अगर आप डस्ट पॉल्यूशन या फिर आप ज़्यादा गर्मी में रहते हैं तब भी आपको ड्राई आइज़ हो सकता है। तो ये सारे कारण हैं जिनकी वजह से ड्राई आइज़ होता है। अब हम बात जिस जिनकी वजह से आँखों में ड्राई आई होता है या फिर नॉर्मल ट्रीटमेंट की बात करूँ मैं आप तो नॉर्मल ट्रीटमेंट है, आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिएगा, चाय कॉफ़ी कम पीजिएगा और डस्ट पॉल्यूशन से अपनी आँख को बचा के रखिएगा, क्योंकि डस्ट पॉल्यूशन की वजह से भी डस्ट पॉल्यूशन की वजह से भी हमें ड्राई आइज़ देखने को मिलता है। अगर आपका स्क्रीनिंग वर्क ज़्यादा है, सपोज that आप थ्री से टेन या फोर्टीन आवर्स वर्क कर रहे हो स्क्रीन में, तब भी आप अपने तब उसके लिए आपका क्या है क्या है अगर आप स्क्रीनिंग वर्क ज़्यादा कर रहे हो तब आप ब्लू कट लेंस या ब्लू मैक्स लेंस का यूज़ कीजिएगा। अब आप सोचेंगे कि मैडम चश्मा लगा कर कोई दिक्कत तो नहीं होगी। अगर आपको कोई भी पावर नहीं है तो आप प्लेन पावर का ब्लू कट या ब्लू मैक्स लेंस यूज़ कर सकते हैं।
सो, उसके बाद हम बात करते हैं ड्रॉप और अपने लेटेस्ट ट्रीटमेंट की। लेटेस्ट ट्रीटमेंट मैं आपको बता दूं, एक हमारा जो लेटेस्ट ट्रीटमेंट अभी जो है आया है वो है IPL intense pulse light. ये एक मशीन होती है जिसके द्वारा हमें ड्राई आई के पेशेंट को ट्रीटमेंट देना होता है। दूसरा हम बात करें आई ड्रॉप के बारे में, तो आपको आई आइज़ की बहुत सारी आई ड्रॉप होती है हमारी, tear fresh, lubricating eye drop, Flogel और भी सी एम सी, बहुत सारी हमारी ड्रॉप्स होती हैं। तो अगर आपको ड्राई आइज़ की दिक्कत हो रही है तो एक बार अपने eye डॉक्टर से कंसल्ट करके उसका ट्रीटमेंट लीजिएगा। उसको यहाँ पे मैं आपको एक ड्रॉप के बारे में बताती हूँ। जो हमारे पास एक ड्रॉप है वो है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, ये हमारे पास जो ड्रॉप है वो है टीयर्स नेचर, टीयर नेचर नाम से ड्रॉप है। आपको जो ड्राई आइज़ की बहुत सारी ड्रॉप मिल जाएंगी, जैसे मैंने बताया था C M C, fresh tear, eye lubricating, Flogel, बहुत सारी ड्रॉप होती हैं। तो डॉक्टर से कंसल्ट करके आप कोई भी ड्रॉप ले सकते हैं। दूसरा जो मेरे पास ड्रॉप है ये एल्कॉन कंपनी की ड्रॉप है, लुब्रिकेंट्स आई ड्रॉप। अगर आपको नॉर्मल दिक्कत है, अगर आपको ज़्यादा ड्राइनेस नहीं है तो आप इसको दिन में तीन चार बार इसको डाल लीजिएगा। डालने से पहले का मेथड क्या होता है और अगर आप क्या करना है, पहले हाथों को अच्छे से, आप पहले भी मैं आपको काफ़ी बार बता चुकी हूँ कि कोई भी ड्रॉप को आपको खुद से नहीं लेना है, उसके बारे में मैंने बताया। अगर हम ड्रॉप खुद से लेते हैं तो हम अगर ड्रॉप की जो टिप होती है अगर वो हमारी काली पुतली पर टच हो गई तो क्या है, उससे काली पुतली में क्या है हमारा स्कार या काली पुतली में क्या है हमारा जख्म बन सकता है। और जख्म बनने के बाद जो जख्म हील जो होता है तो वो स्कार फॉर्म कर देता है, जिससे क्या है हमारी काली पुतली सफ़ेद हो जाती है, नॉर्मल रेज नहीं जा पाती हैं हमारी रेटिना पर। और जब रेटिना पर रेज नहीं जा पाती हैं तो हमें देखने में दिक्कत होती है, विज़न हमारा कम होता है। आपको खुद से यूज़ नहीं करनी है। अगर कोई अदर पर्सन भी डाल रहा है तो उसको सबसे पहले अच्छे से हैंड वॉश कर लेना चाहिए। अगर आप गंदे हाथों से भी ड्रॉप डालते हैं तो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं वो आपकी आँख पर चिपक सकते हैं, जिससे वो इन्फेक्शन कर सकते हैं। ड्राई आइज़ के साथ साथ आपको कंजक्टिवाइटिस या स्क्लेराइटिस या कोई और भी डिजीज़ हो सकती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हाथों को अच्छे से वॉश करना है। वॉश करने के बाद आई ड्रॉप डालने से पहले आपको नॉर्मल पानी से आइज़ को अच्छे से धो लेना चाहिए। उसके बाद दोनों आँखों में दो दो ड्रॉप डालने के बाद आपको 10 मिनट रेस्ट कर, रेस्ट करना है। वो आप ऐसे ही आपको दिन में तीन चार बार आपको ड्रॉप लेनी है। देन जैसा कि मैंने IPL के बारे में बताया था, ये हमारा एक प्रोसीजर होता है मशीन के द्वारा, जो अभी हमारा लेटेस्ट टेक्निक आई है। ये भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है, पेशेंट को कई बार ये लेना होता है, हॉस्पिटल में ही ये पूरा प्रोसीजर कराते हैं। सो, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for the watching video.